Gyan24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार आप सभी को। और आज हम अपने एक क्वेश्चन के लिए, एक सवाल के लिए, जो हम एंजल्स और एंसेस्टर्स में बिलीव करते हैं कि वो लोग हम लोगों को कोई ना कोई इशारा ज़रूर देते हैं अपने अपने सवालों के लिए। आज एक कॉमन सा क्वेश्चन लिया है मैंने, ओके, जो सब हम सब अभी Relationship इश्यूज में हैं, शादी करना चाहते हैं अपने अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ, तो एक क्वेश्चन ये लिया है। आगे आने वाले टाइम में धीरे धीरे अलग अलग क्वेश्चंस हम यहाँ पे देखेंगे, लाइक जॉब के लिए हो गया या फिर और भी हर दिन के लिए भी कुछ कि आज हमारे साथ कौन सी एनर्जीज पॉजिटिव हैं, आज हम क्या कर सकते हैं, उस तरह से रिलेटेड। This is not, आप इसको टैरो से अभी कनेक्ट मत कीजिएगा, ये सिर्फ एंजल्स की रीडिंग है, वो भी बहुत पॉजिटिव वे में, ओके, बहुत पॉजिटिवली चलेगा ये सब कुछ, कभी भी इसको नकारात्मक वे में लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये रीडिंग्स या ये जो भी अभी है, जो भी आप लोगों का यहाँ पे कुछ सजेशंस आते हैं, रीडिंग्स भी नहीं बोल सकते इसको, सजेशंस बोलूँगी मैं, ठीक है। ये सजेशंस हमारे एंजल्स की तरफ से ही है। वाई? Because इनसे कनेक्ट करने के लिए बहुत टाइम लगता है। It's not only कि महज एक कुछ सेकंड का काम है कि आप कनेक्ट होके और यहाँ पे मैं आप लोगों को जो भी यहाँ पे उनकी प्रेडिक्शंस हैं वो रीड करके बता रही हूँ, नहीं, it takes time, okay. तो ये कनेक्शन बिल्ड होने के बाद आप लोग भी अपने क्वेश्चंस के लिए जब यहाँ पे उस क्वेश्चन का आंसर आपको पता करना है तो उसके लिए आपको भी रेडी होना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि एकदम से आपने वीडियो ऑन किया और बस कोई सा भी कार्ड सेलेक्ट करके और फिर आपका आंसर मिल गया, नहीं, वो एक्यूरेट नहीं हो सकता। उसमें बहुत मतलब हो सकता है मे बी 80% एक्यूरेट हो, 20% एक्यूरेट हो। पूरी एक्यूरेसी अगर आपको चाहिए, पूरी तरह से आप चाहते हैं कि बिल्कुल राइट सजेशन आपको मिले, प्रेडिक्शन आपको मिले, उसके लिए प्लीज़ सबसे पहले क्वेश्चन जो है, सबसे पहले क्वेश्चन सुन लीजिए, किस क्वेश्चन को आज हम एंटरटेन कर रहे हैं, किस क्वेश्चन को लेकर के आज हम इन कार्ड्स की प्रेडिक्शंस को करने जा रहे हैं। वो है what do I need to know और do in order to have a more balanced romantic relationship. Okay, ये अब Husband wife के बीच में हो या फिर girlfriend Boyfriend के बीच में हो या फिर वो दो जने जिन्होंने अभी नया नया प्यार के सफ़र में कदम रखा है, उन लोगों के लिए ये सवाल है कि वो क्या कर सकते हैं, ऐसा क्या करना है उन्हें जिससे कि वो अपने Relationship को और रोमांटिक बना सकें, उसे और बैलेंस कर सकें, बहुत अच्छा बना सकें, ठीक है। और बहुत डीप Relationship उसे उसको बनाने के लिए आपको क्या सजेशन अभी यूनिवर्स से मिल रहा है, एंजल से मिल रहा है। बेसिकली एंजलिक पावर्स से कनेक्ट होने के लिए प्लीज़ अभी आप इस क्वेश्चन के लिए सिर्फ इतना अपने पार्टनर को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो के साथ ही आप जहाँ पे भी हैं, जहाँ पे भी बैठे हुए हैं, लेटे हुए हैं, जिस अवस्था में हैं, वहीं पे अपनी आईज दो मिनट क्लोज करके अपने पार्टनर का चेहरा सिर्फ ध्यान में लाके, हस्बैंड हो तो, बॉयफ्रेंड हो तो, और या फिर अभी कोई सोलमेट आप मैनिफेस्ट करने जा रहे हैं तो उनके लिए भी कर सकते हैं आप ये, ठीक है। कोई ना कोई हमसफ़र हम सब चाहते हैं, किस तरह की कल्पना आपने की है कि वो कैसे होंगे, उनको देखते हुए अपने आंखें बंद करके और इस क्वेश्चन के बारे में सोचते हुए अब आप सिर्फ एंजल से एक रिक्वेस्ट करेंगे कि मुझे बिल्कुल सही सजेशन दीजिए। Okay, to connect with angels, angels के साथ संपर्क बनाने के लिए आप एक गहरी लंबी सांस लेंगे, ठीक है। ब्रीद इन और ब्रीद आउट कीजिए तीन बार। मैं बोलूँगी, मेरे साथ कीजिए। Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. अब अपनी अपनी आंखें खोलिए और इन कार्ड्स को, ये तीन कार्ड्स जो आप लोगों के सामने यहाँ स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, इन तीनों कार्ड्स को ध्यान से देखिए और देखिए कि आप किस कार्ड के साथ अच्छे से कनेक्ट हो पा रहे हैं, कौन सा कार्ड आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, खींच रहा है। आपको अपने उस सवाल के लिए जो सजेशन है, जो आंसर है, जो प्रेडिक्शन है, वो उसी कार्ड से मिलेगा। तो आप इस कार्ड की तरफ, तीनों कार्ड की तरफ ध्यान से देखिए और एक कार्ड कोई सा भी आप सेलेक्ट कीजिए। पहला कार्ड है नाइट का, दूसरा कार्ड है लेडी का एंड तीसरा कार्ड है लॉर्ड का। तो आप इन तीनों कार्ड्स में से जो भी एक कार्ड अपना कनेक्ट हो रहा है आपको अपने इस सवाल के लिए कि आप अपने रिश्ते को और कैसे बैलेंस कर सकते हैं और कैसे रोमांटिक कर सकते हैं, क्या करना चाहिए आपको अपने रिश्ते में अभी एट प्रेजेंट। और ये वीडियो हर रिलीजन के लोगों के लिए है। ये आप जब भी जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसी टाइम पे आप इस प्रेडिक्शन को, इस सजेशन को अपने लिए मान सकते हैं, देख सकते हैं, इसी तरह से कनेक्ट होके, ठीक है। सो आप लोग देख के, सो आई होप आप लोग कनेक्ट हो पाए होंगे अभी। अब जिन लोगों ने सबसे फर्स्ट कार्ड सेलेक्ट किया है, ये है knight, be brave and honest. Okay, ये फर्स्ट कार्ड जिस जो जो लोगों ने सेलेक्ट किया है, इस फर्स्ट कार्ड के पीछे क्या लिखा हुआ है, ये फर्स्ट कार्ड के लिए क्या Suggestions हैं, प्रेडिक्शंस हैं, वो सब मैं आप लोगों को एक एक करके बताऊंगी, फिर बाकी दोनों कार्ड्स का हम देखेंगे। तो जिन लोगों का फर्स्ट कार्ड आया है वो फर्स्ट कार्ड की रीडिंग देख सकते हैं फर्स्ट, और बाकी जो कार्ड्स हैं उनका टाइम के अकॉर्डिंग मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। तो जिन लोगों के जो जो कार्ड्स हैं वो फिर उस टाइम फ्रेम में जा करके और वहाँ से चेक कर सकते हैं कि उनकी रीडिंग क्या कहती है उन लोगों के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट जो कार्ड है नाइट, ये कहता है Do the right thing even if it isn't the easiest option, stand for what you know to be right and true. मतलब आप बिल्कुल सही काम कीजिए, मतलब जो आपको पता है कि सच अच्छा काम है, सही है, वही काम आपको करना है। बेशक से हो सकता है कि आपको लगे कि वो कठिन है, कभी-कभी लगता है कि ये सच बोलेंगे या ये काम करेंगे तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम खड़ी हो जाए, ठीक है। तो Relationship में आप कभी भी झूठ मत बोलिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अगर अपने Relationship को रोमांटिक करना है, लवफुल करना है, स्ट्रॉन्ग बनाना है, तो Relationship में सच बोल के चलिए। अभी जो भी बातें हैं उसको एज इट इज़ रखिए, डरिए मत। यही सजेशन आपको इस फर्स्ट कार्ड से मिल रहा है। और इसके साथ साथ जो सजेशन है वो ये है कि आपके पास बहुत ही पॉजिटिव एंड स्ट्रॉन्ग एनर्जीज अभी हैं जो आपको हेल्प करेंगी लाइफ में, और आप बिल्कुल सही रास्ते पे चल रहे हैं। तो आप किसी भी चीज़ को अगर मन में ले, मन में कोई भी ऐसी शंका है आपको कि मैं ये चीज़ अपने पार्टनर को बोलूं या नहीं बोलूं या ये काम करूं किसी भी जोन में, तो आप डरिए मत। आपके साथ बहुत स्ट्रांग पावर्स हैं, बहुत आपके जो एंसेस्टर्स हैं, ओके, जो हमारे पूर्वज होते हैं, जो एंजल्स होते हैं, उन सबकी ब्लेसिंग्स अभी आपके साथ हैं। तो आप लोग बहुत अच्छे फ्रेम में हैं। इसके साथ साथ है, if you are in a space where there is opposition, you are being guided to follow through with integrity, because even if it seems this will slow your progress, your reward will be much more abundant. You are being surrounded by a light of bravery to help you. This card also brings justice. Uh, जो मैं अभी कह रही थी कि आपको एक बहुत स्ट्रॉन्ग पावर्स अभी हेल्प uh, कर रही हैं लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, ओके। तो अभी जब आप अपने पार्टनर्स के साथ हैं, अगर मान लीजिए कि कोई भी इशू हो रहा है, जैसे कि होता है कभी-कभी पार्टनर्स के साथ हैं आप लोग या हस्बैंड का रिलेशन है आ, साथ में, एंड अचानक से लगने लगता है कि थोड़ा सा आ, थोड़ी मुश्किलें लगने लगती हैं किसी वजह से, तो आप लोग डरिए मत, आप लोग बिल्कुल सही रास्ते पे हैं, स्ट्रांग रहिए, जहाँ पे हैं वहीं पे रहिए और जिस तरह से आगे बढ़ रहे हैं वैसे ही बढ़िए। अपने Relationship में यस कुछ इनिशिएटिव लेने की कोशिश कीजिए, कुछ अच्छा करने की कोशिश कीजिए। अच्छा मतलब आ, कि कुछ हार्ड वर्क कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कुछ गिफ्ट्स वगैरह कभी-कभी देने होते हैं अपने पार्टनर्स को हम लोगों को, तो बहुत हेक्टिक हो जाता है कि कहाँ जाएं, कैसे लें, क्या करें, नहीं करें, बहुत मुश्किल हो जाती है निकलने के लिए। लेकिन अभी जो ये कार्ड की प्रेडिक्शन है वो यही है कि थोड़ा सा इनिशिएटिव अगर आप अभी लेते हैं अपने अपने पार्टनर्स के लिए, अपने Relationship के लिए, Husband wife हो, Couple हो, जो भी हो, आ, कुछ आप गिफ्ट्स अगर एक्सचेंज करते हैं, उनको देते हैं, तो ये आपके Relationship को एक बून देगा एंड यस पॉजिटिविटी के साथ आप अपने Relationship में आगे बढ़ सकते हैं। सो, ये इस कार्ड की रीडिंग थी। ये फर्स्ट कार्ड हमने जो लिया था, इस कार्ड की रीडिंग हम ख़त्म कर चुके हैं। सो, अभी हम आते हैं अपने सेकंड कार्ड पे।
जो था लेडी, जिन लोगों ने भी लेडी का कार्ड सेलेक्ट किया था, इस कार्ड की रीडिंग के बारे में मैं बताती हूँ आप लोगों को। इस कार्ड के लिए है reap what you have sown and enjoy the fruits of your labor, grow and expand in all areas of your life. बहुत अच्छा है ये कार्ड जिन्होंने भी लिया है, क्योंकि लेडी की एंट्री, जब लेडी एंजल की एंट्री होती है आपकी लाइफ में तो हर जगह खुशियां ही खुशियां मिलने लगती हैं। अभी क्या है, आपने जितना भी हार्डवर्क किया था अपने Relationship के लिए, अब उसका फल मिलने की बारी है आपको, अब उसका रिटर्न मिलने की बारी है आपकी लाइफ में। मींस कि अगर काफ़ी टाइम से आप लोग अपने अपने Relationship में हैं और आप लोगों को लग रहा था कि सब कुछ हम ही करे जा रहे हैं, हमारी तरफ से ही है हर इनिशिएटिव, हम ही अपना प्यार दिखाते हैं, उधर से तो हमें कुछ मिलता ही नहीं है, तो अब आप लोग हैप्पी होइए, because अब आप लोगों को भी उधर से वही रिस्पॉन्स मिलेगा, वही प्यार अफेक्शन मिलेगा जो आप लोगों के मन में था या है। तो जब उधर से मिलेगा तो ऑब्वियसली आप लोगों का Relationship और डीपन होगा और स्ट्रॉन्ग होगा एंड रोमांटिक तो होगा ही डेफिनेटली। सो ये है जिनके भी उसमें लेडी का कार्ड जिन्होंने सिलेक्ट किया था उनके लिए। Fertility, growth and abundance are all imminent when the lady arrives in your life. Yes, जब लेडी जिन्होंने सेलेक्ट किया है तो guys you guys are really very lucky जिन्होंने भी लेडी सेलेक्ट किया है, क्योंकि लेडी सेलेक्ट करने के बाद आपकी लाइफ का मतलब है कि अब खुशियां बाहें फैला के आपकी तरफ बढ़ रही हैं। सो now बस वही बाहें आप भी खोल दीजिए, उन खुशियों को अपनी ज़िंदगी में आने दीजिए। बहुत ज़रूरी है इन खुशियों का अपनी अपनी लाइफ में आने देना, लेकिन उसके लिए हमें खुद भी वो बाहें, वो दरवाजे खुले रखने पड़ेंगे। जब मन में ये भावना रख लोगे कि नहीं मेरी तो लाइफ ही सैड है, मेरी लाइफ में कुछ चेंज ही नहीं होने वाला, तो दरवाज़ा बंद कर रखा है आपने। तो इसलिए उस दरवाजे को खोलिए। अब ये धारणाएं जिन जिन के मनों में हैं कि हमारी ज़िंदगी में कुछ चेंज नहीं हो रहा, वो इन सब धारणाओं से बाहर निकलिए, because life अब बिल्कुल कंप्लीटली चेंज हो चुकी है आप लोगों के लिए। ओके, सो ये है। एंड यस, अगर आप कोई बिजनेस डील करने जा रहे हैं, ये तो थोड़ा सा Relationship से अलग हटके भी बता रही हूँ मैं, because जब लेडी की एंट्री आती है तो बिजनेस डील वगैरह जो भी कर रहे हैं वो प्लीज़ कंसिडर कीजिए, because आपको मॉनेटरी लेवल में भी सक्सेस मिलने वाला है। दूसरा, जो लोग मैरिज प्रपोजल के लिए वेट कर रहे हैं, जिन लोगों ने भी लेडी का कार्ड सेलेक्ट किया है अभी अच्छे से कनेक्ट होके, उनके लिए बून है, because अगर आप लोग अभी मैरिज के लिए परेशान थे कि मैरिज नहीं हो रहा है, कब होगा, तो ये लेडी कार्ड आप लोगों को बहुत हेल्प करने वाला है। ओके, because अब आपको मैरिज की कमिटमेंट अगर नहीं मिल रही थी तो अब मिलेगी, और यस प्रपोजल्स भी आएंगे जो सोलमेट मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं। तो और जिन जो पहले से शादीशुदा हैं उनकी लाइफ में तो समझ लीजिए कि मिरेकल होगा और अभी बहुत हैप्पी Husband wife आप लोग बनने वाले हो। So this is something what ये लेडी का कार्ड बोलता है आप लोगों के लिए। एंड यस, वन मोर थिंग कि आप बहुत ही अच्छे स्पिरिट्स के साथ कनेक्टेड हैं अभी, ये ध्यान रखिएगा। तो आप जब भी अभी कुछ कर रहे हैं तो जिन लोगों ने लेडी का कार्ड सेलेक्ट किया है, please try to respect women. आप वुमेन की रिस्पेक्ट करेंगे, चाहे वो आपकी गर्लफ्रेंड हो, वाइफ हो, या फिर जो गर्ल्स हैं वो गर्ल्स की रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है, ठीक है। तो जब आप लोग लेडीज़ की, अभी जिन्होंने भी लेडी का ये कार्ड सेलेक्ट किया है, लेडी की रिस्पेक्ट करेंगे, वो मदर हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं आपकी आपस में, उन सब की रिस्पेक्ट आप करना शुरू करेंगे तो आपकी लाइफ में आपकी जो जो विशेज़ हैं वो सब फुलफिल होने लगेंगी। एंड येस, आपके Relationship में ये सब एक ब्लेसिंग की तरह आप अट्रैक्ट करने लगोगे। सो दिस इज समथिंग ये लेडी का कार्ड आपके लिए कहता है। नेक्स्ट आते हैं हम जिन्होंने जो थर्ड कार्ड सिलेक्ट किया था, जो था लॉर्ड का कार्ड। ओके, ये कार्ड कहता है take charge with authority. Okay, so Lord का card is something very very blessed card. Don't be afraid to take charge और use your voice, be strong. अभी आप लॉर्ड मतलब कि इतनी डिवाइन पावर्स, इतनी स्ट्रांग पावर्स आपके साथ हैं कि अभी आप जो कहना चाहते हो वो कह सकते हो, ठीक है। मतलब जिन्होंने ये सिलेक्ट किया है कार्ड, वो अपने Relationship में बिल्कुल बिंदास होकर के जो मन में आ रहा है आप कमिटमेंट मांगना मांगिए, ठीक है। आपको जो अपने मन की बात रखनी है वो रख सकते हैं आप। अभी आप में उतनी स्ट्रेंथ आ चुकी है, आपको ये ब्लेसिंग्स इनसे मिल रही है। सो now uh, अभी आप लोगों को किसी भी चीज़ को लेकर डरने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही स्ट्रांग रहिए कि सब कुछ आपके फेवर में ही होना है और होगा। Okay, so guys, this is very important card for all of you. And yes, one more thing, जिन्होंने ये कार्ड सेलेक्ट किया है उनकी बारी है अब बॉस बनने की। ओके, Relationship में क्या होता है uh, कि कभी-कभी हम लोग बहुत दबे दबे रहते हैं। ओके, अगर Boyfriend girlfriend हो तो, Husband wife हो तो, या तो हस्बैंड दबे हैं या फिर वाइफ बहुत दब के डर के रह रही हैं कि आ, मतलब लड़ाई ना हो जाए, झगड़ा ना हो जाए, इस तरह से करके हम लोग अपने अपने आप को ही एक पीछे खींचते रहते हैं, दबा के रखते हैं। लेकिन जिन लोगों ने ये कार्ड सेलेक्ट किया है, लॉर्ड का कार्ड सेलेक्ट किया है, वो लोग अब खुश हो जाइए, बिकॉज अब आप लोगों की बात सुनी जाएगी। जो बात आप लोग इस Relationship में आप लोग रखोगे सामने, वो सारी बातें बिल्कुल फेयर इनफ होके आप लोगों के सामने आएगी। ओके, सो ये कार्ड्स बहुत हेल्पफुल हैं आप लोगों के लिए। अभी इस क्वेश्चन के लिए आप लोग इन सारे जो जो कार्ड्स आप लोगों ने सिलेक्ट किए थे, वो नाइट था, लेडी था या लॉर्ड, इन तीनों कार्ड्स में से जो जो सिलेक्ट किए हैं आप लोगों ने और जो भी तीनों कार्ड्स के साथ सजेशंस मिले हैं, उन सजेशंस को कंसिडर करके आप लोग आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। So now be blessed with all these cards.
एंड ये सिर्फ Suggestions हैं आप लोगों के लिए, कभी कोई प्रेडिक्शन नहीं है। और ये सब बहुत पॉजिटिव थॉट्स हैं आप लोगों के लिए, जिसको आप अगर अपनी लाइफ में लेते हैं Suggestions की तरह तो ये आप लोगों को आगे हेल्प ही करेगा आप लोगों के Relationship में उसको रोमांटिक बनाने के लिए। सो दैट्स ऑल। और आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ ज़रूर आएंगे इन रीडिंग्स के साथ, ठीक है। यहाँ पे यस, ये क्योंकि ये सारे पॉजिटिव थॉट्स हैं तो आप लोग अगर कोई टेक्निक कर भी रहे हैं, कुछ कर भी रहे हैं, तो आप ज़रूर इन सारे Suggestions को ज़रूर ले सकते हैं, ये आप लोगों को हेल्प ही करेगा। मैं कोई टैरो अभी यहाँ पे स्टार्ट नहीं कर रही हूँ अभी फ़िलहाल। अभी फ़िलहाल हम इन्हीं एंजल्स और एंसेस्टर्स के कार्ड्स के साथ चलेंगे कि इनके क्या Suggestions हमें मिल रहे हैं। ओके, सो कुछ नेगेटिविटी नहीं है, आप बिल्कुल पॉजिटिव रह करके आगे बढ़ सकते हैं इसी पॉजिटिव पॉजिटिविटी के साथ। और जब भी जब भी आप ये वीडियो देखते हैं तो आप इस चीज़ को कंसिडर कर सकते हैं, ये आप लोगों को हेल्प ही करेगा। Thank you so much and yes, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। God bless you all.